सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Pariksha Job को और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
Welcome to Pariksha Job YouTube channel. Friends, आज हम झारखंड के भूगोल का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और उससे जुड़े इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को भी देखेंगे। ये इसका पार्ट वन है। सभी क्वेश्चन स्पर्धा प्रकाशन से लिया गया है और सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के हैं। आप क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए, ये आपको आने वाले एग्जाम में चार से पाँच मार्क्स जरूर दिलाएंगे। आप वीडियो को ध्यान से देखिए और सुनिए। इससे मैंने सौ क्वेश्चन प्लस कवर किया है। ये वीडियो JSSC CGL, दरोगा और JTET जैसे एग्जाम के लिए बहुत मदद करेंगे। आइए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है? आंसर उत्तरी गोलार्ध। नेक्स्ट, झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? आंसर उत्तर पूर्वी भाग। झारखंड क्षेत्र का निर्माण किस युग की प्राचीनतम चट्टानों से हुआ है? आंसर हो जाएगा आर्कियन युग। अगला क्वेश्चन, झारखंड का कितना प्रतिशत भाग आर्कियन शैल समूह से बना है? नाइन्टी परसेंट। झारखंड राज्य किन अक्षांशों के बीच स्थित है? आंसर हो जाएगा इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड उत्तरी अक्षांश से पच्चीस डिग्री अठारह मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य। अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य कितने डिग्री देशांतर के मध्य स्थित है? तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड पूर्वी देशांतर से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का क्षेत्रफल कितना है? आंसर हो जाएगा उनासी हजार सात सौ चौदह। अगला क्वेश्चन, झारखंड का नगरीय व ग्रामीण क्षेत्रफल कितना है? नगरीय क्षेत्रफल है सत्रह सौ बानवे वर्ग किलोमीटर और ग्रामीण क्षेत्रफल है सतहत्तर हजार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर। झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? आंसर 2.42 परसेंट। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा प्रमंडल कौन सा है? उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे छोटा प्रमंडल कौन सा है? पलामू प्रमंडल। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? आंसर पश्चिम सिंहभूम जिला। अगर सबसे छोटा जिला पूछा जाएगा तो रामगढ़ जिला सबसे छोटा है। अब अगला क्वेश्चन यही है।
क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है? रामगढ़ जिला। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड को भारत में कौन सा स्थान प्राप्त है? आंसर पंद्रहवां। झारखंड का निर्माण बिहार के कितने प्रतिशत भूभाग को काट करके हुआ है? आंसर छियालीस परसेंट। झारखंड का उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तार कितना है? या तो विस्तार बोलिए या तो चौड़ाई बोलिए, यानी कि इसकी चौड़ाई कितनी है? आंसर हो जाएगा 380 किलोमीटर, ये उत्तर से दक्षिण की ओर फैला हुआ है। झारखंड पूरब से पश्चिम की ओर कितना फैला हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा चार सौ तिरसठ किलोमीटर। नेक्स्ट है, झारखंड की सीमा कितने राज्यों के साथ लगी है? आंसर हो जाएगा पाँच, पाँच राज्यों के साथ लगी है। कौन कौन से है वो पांच राज्य? झारखंड जो है पूरब में पश्चिम बंगाल से, पश्चिम में उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से, उत्तर में बिहार से और दक्षिण में उड़ीसा से लगा हुआ है। आइए क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड की सीमा कितने राज्यों के साथ लगी है? अभी हमने डिस्कस किया पांच राज्य। झारखंड का कौन सा जिला किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं? तो दो ऐसे जिले हैं जो किसी भी राज्य को स्पर्श नहीं करते हैं, पहला लोहरदगा और दूसरा खूंटी। ये दोनों जिले किसी भी राज्य को नहीं छूते हैं। अगला क्वेश्चन है, झारखंड की उत्तरी सीमा किस राज्य से लगी है? अभी हमने बताया था बिहार राज्य। नेक्स्ट है, झारखंड के कुल कितने जिले बिहार की सीमा को स्पर्श करते हैं? ध्यान से सुनिएगा, गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा और साहिबगंज। ये सभी टोटल दस जिले हैं जो बिहार को छूते हैं। अगला क्वेश्चन है, झारखंड की पश्चिमी सीमा किस राज्य से लगी है? आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश जो है वो बिहार झारखंड को पश्चिम की तरफ टच करते हैं। झारखंड का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश की सीमा को टच करता है? बस झारखंड का एक ही जिला है जो उत्तर प्रदेश को टच करता है, वो है गढ़वा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, झारखंड के कौन कौन से जिले छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करते हैं? चार जिले हैं, नाम याद रखिए, गुमला, लातेहार, सिमडेगा और गढ़वा। अगला है, झारखंड की पूर्वी सीमा किस राज्य से लगी है? आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट है, झारखंड के कौन कौन से जिले पश्चिम बंगाल की सीमा को स्पर्श करते हैं? फर्स्ट पूर्वी सिंहभूम, रांची, बोकारो, धनबाद, जामताड़ा, दुमका, पाकुड़, साहेबगंज, रामगढ़ और सरायकेला खरसावां। टोटल दस जिले हैं जो बिहार को टच करते हैं।
झारखंड की दक्षिण सीमा किस राज्य से लगी है? आंसर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा दक्षिण में टच करता है। झारखंड के कौन से जिले हैं जो उड़ीसा को स्पर्श करते हैं? चार जिले हैं, सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी रेखा झारखंड के बीच से होकर गुजरती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कर्क रेखा इसका आंसर होगा। झारखंड का सबसे ऊंचा भूभाग कौन सा है? सबसे ऊंचा भूभाग झारखंड का पहाड़ क्षेत्र है, जो कि पारसनाथ पहाड़ी को छोड़ करके है, क्योंकि पारसनाथ की पहाड़ी की हाइट है तेरह सौ पैंसठ मीटर, ये इसमें नहीं आता है। तो पहाड़ क्षेत्र की औसत ऊंचाई कितनी है? तो वो है 900 से 1100 मीटर तक ये ऊंचा है। रांची एवं हजारीबाग का पठार मध्यवर्ती किस प्रकार के मैदान का अच्छा उदाहरण माना जाता है? तो ये उत्थित संप्रदाय मैदान का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, रांची एवं हजारीबाग के पठार को एक दूसरे से कौन सी नदी अलग करती है? तो वो है दामोदर नदी। नेक्स्ट, मध्यवर्ती पठार रांची एवं हजारीबाग के पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? तो वो है 600 मीटर। नेक्स्ट है, रांची एवं रांची के पठार एवं सिंहभूम के पठार के मध्य कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो वो है पोरहट की पहाड़ी, इसका आंसर होगा। झारखंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो है पारसनाथ की पहाड़ी। अभी हमने बताया था इसकी हाइट कितनी है, ये तेरह सौ पैंसठ मीटर इसकी हाइट है। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। अगला क्वेश्चन है, राजमहल ट्रैप झारखंड के किस भाग में स्थित है? आंसर हो जाएगा उत्तर पूर्वी भाग। नेक्स्ट है, खनिजों का गोदाम घर के नाम से किसे जाना जाता है? छोटा नागपुर का पठार खनिजों का गोदाम घर कहलाता है। छोटा नागपुर का पठार किस प्रकार की स्थलाकृतियों द्वारा निर्मित है? आंसर संप्रदाय धरातल एवं अवशिष्ट स्थलाकृतियों द्वारा। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर के पठार का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो ये है तिरासी हजार दो सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर का पठार के कुल भूभाग का कितना प्रतिशत क्षेत्र घेरे हुए हैं? आंसर हो जाएगा इसका सैंतालीस पॉइंट आठ परसेंट। नेक्स्ट है, झारखंड का औसत वार्षिक तापमान कितना है? तो वो है 25 डिग्री सेंटीग्रेड।
नेक्स्ट है, झारखंड में औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है? तो वो होती है 140 सेंटीमीटर। नेक्स्ट, झारखंड में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो नेतरहाट इसका आंसर हो जाएगा। वहाँ पर 180 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन, झारखंड में सर्वाधिक वर्षा किससे होती है? आंसर, दक्षिण पश्चिमी मानसून के कारण सर्वाधिक वर्षा झारखंड में होती है। नेक्स्ट है, झारखंड का सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? आंसर नेतरहाट। झारखंड का सर्वाधिक गर्म स्थान कौन सा है? आंसर जमशेदपुर। दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? आंसर छोटा नागपुर का पठार, लातेहार जिला का टोरी क्षेत्र। अगला क्वेश्चन, झारखंड की सबसे लंबी एवं बड़ी नदी कौन सी है? आंसर हो जाएगा दामोदर नदी। दामोदर नदी इसका आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दामोदर नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी है। याद रखिएगा, बराकर, बोकारो, कोनार एवं भेड़ा इसकी सहायक नदियां हैं। कौन सी नदी को बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है? आंसर दामोदर नदी। नेक्स्ट है, झारखंड में लौह अयस्क किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? तो वो होगा धारवाड़ क्रम की चट्टानें, धारवाड़ चट्टानों में। झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? आंसर धन दामोदर नदी। अगला क्वेश्चन, धनबाद किस नदी के तट पर बसा है? आंसर हो जाएगा दामोदर। झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है वो है स्वर्णरेखा नदी। अगला क्वेश्चन, स्वर्णरेखा नदी कहाँ से निकलती है? आंसर छोटा नागपुर का पठार रांची के नगड़ी गांव से निकलती है। नेक्स्ट है, झारखंड की किस नदी में सोना पाया जाता है? आंसर हो जाएगा स्वर्णरेखा नदी। जुमार, रांच, रारू, कांची, खरकई एवं संजय किसकी सहायक नदी है? आंसर स्वर्णरेखा नदी। स्वर्णरेखा एवं खरकई नदियों के संगम पर कौन सा नगर अवस्थित है? आंसर जमशेदपुर। उत्तरी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? रांची के पठार के मध्य भाग से निकलती है, पिस्का से। औरंगा एवं अमानत किसकी सहायक नदी है? ये उत्तरी कोयल की सहायक नदी है। दक्षिण कोयल नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। कारो किसकी सहायक नदी है? आंसर त्रिकुट पहाड़ी।
कारो दक्षिण कोयल की सहायक नदी है। नेक्स्ट है, मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है? तो ये त्रिकुट पहाड़ी देवघर से निकलती है। गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? आंसर राजमहल की पहाड़ी से। ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? दुधवा पहाड़ी दुमका से। झारखंड राज्य में गर्म जलकुंडों का जल त्वचा रोगों के लिए लाभप्रद है। क्यों? क्योंकि इसमें सल्फर एवं अन्य खनिज लवण मिले रहते हैं। बांसलोई नदी कहाँ से निकलती है? आंसर बांस पहाड़ी गोड्डा। फल्गु नदी को झारखंड में किस नाम से जाना जाता है? निरंजन या लीलाजन। रामायण के किस नदी को सुमागधी कहा गया है? सकरी नदी। सकरी नदी। मैथन बांध का निर्माण किस नदी पे किया गया है? आंसर बराकर नदी। चांडिल डैम किस नदी पे है? आंसर स्वर्णरेखा नदी। गंगा नदी झारखंड के किस जिले से होकर गुजरती है? आंसर साहेबगंज। तिलैया बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? आंसर बराकर नदी। कोनार बांध का निर्माण किस नदी पे किया गया है? आंसर कोनार नदी। बोकारो बांध का निर्माण किस नदी पे किया गया है? बोकारो नदी। बाल पहाड़ी बांध का निर्माण किस नदी पे किया गया है? बराकर नदी। बरमो एवं अय्यर बांध का निर्माण किस नदी पे किया गया है? दामोदर नदी। झारखंड के किस शहर में दामोदर घाटी निगम की भूमि संरक्षण डिवीजन है? हजारीबाग। पंचेत बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? दामोदर व बराकर नदी के संगम पर। भारत की प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? ये है दामोदर घाटी परियोजना। दामोदर घाटी परियोजना की रूपरेखा अमेरिका के किस नदी के आधार पर की गई है? आंसर हो जाएगा टेनेसी घाटी योजना के आधार पर। दामोदर घाटी परियोजना की स्थापना कब की गई थी? 1948। दामोदर घाटी योजना किस नदी पर स्थित है? दामोदर नदी पे। दामोदर घाटी परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? आंसर है झारखंड एवं पश्चिम बंगाल। दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत कितने बांधों का निर्माण किया गया है? आंसर आठ बांध। स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? झारखंड, पश्चिम बंगाल एवं उड़ीसा। मयूराक्षी परियोजना किन राज्यों में चलाई जाती है? झारखंड एवं पश्चिम बंगाल। मयूराक्षी परियोजना के अंतर्गत दुमका जिले के किस स्थान पर डैम का निर्माण किया गया है? आंसर मसानजोर में कनाडा सरकार के सहयोग से। कनाडा डैम कहाँ स्थित है? दुमका में।
नेक्स्ट है, झारखंड में सर्वाधिक जलप्रपात किस जिले में मिलते हैं? आंसर हो जाएगा रांची। झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? आंसर है बूढ़ा घाघ या लोधा घाघ, जो कि लातेहार डिस्ट्रिक्ट में ये पड़ता है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात हुंडरू किस जिला में अवस्थित है? आंसर हो जाएगा झारखंड की राजधानी रांची में। हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? आंसर स्वर्णरेखा नदी। दसम एवं गौतम जलप्रपात किस जिला में अवस्थित है? आंसर रांची। दसम जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? आंसर कांची नदी। गौतम धारा, जिसका दूसरा नाम जोन्हा फॉल भी है, यह किस नदी पर स्थित है? आंसर हो जाएगा राणू नदी, राणू नदी। अगला क्वेश्चन, हिरनी जलप्रपात किस जिला में अवस्थित है? आंसर पश्चिम सिंहभूम। सदनी घाघ जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? आंसर शंख नदी। झारखंड का सर्वाधिक जल गर्म, गर्म जलकुंड कौन है? आंसर है सूर्यकुंड, जो कि हजारीबाग में पड़ता है। तेतुलिया गर्म जलकुंड किस जिले में स्थित है? आंसर धनबाद। तातापानी जलकुंड किस जिले में अवस्थित है? लातेहार। दुआरी जलकुंड किस जिले में स्थित है? चतरा। कावा जलकुंड किस जिले में स्थित है? आंसर हजारीबाग। झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? लाल मिट्टी, लाल मिट्टी। तो ये था फ्रेंड्स इस वीडियो का पार्ट वन। अगर आपको इसी तरह का और भी क्वेश्चन चाहिए तो मैं इसका पार्ट टू तैयार करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.